नमस्कार किसान भाइयों, मैं सूर्यदेवल फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल Agriculture Guruji में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे गन्ने की फसल के अंदर पहले पानी पर हमें ऐसे कौन-कौन से उर्वरक डालने हैं या दूसरे पानी पर ऐसे कौन-कौन से उर्वरक डालने हैं जिससे कि गन्ने की फसल के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा टिलरिंग हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा ब्यांत हो सके और बहुत अच्छा ब्यांत हमारे गन्ने की फसल के अंदर निकल करके मिल सके। किसान भाइयों, यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। पिछले काफ़ी दिनों से मेरी वीडियो नहीं आ रही है, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा क्योंकि अचानक से मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी, उसकी वजह से मैं लगातार वीडियो नहीं बना पा रहा था। आप सभी भी अपने घरों में रहें और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, अपने परिवार के स्वास्थ्य का ध्यान रखें, क्योंकि इस समय पर हमारे लगभग पूरी जनसंख्या पर, पूरे वर्ल्ड में, पूरे संसार में, पूरे भारत के अंदर बहुत ही बड़ी महामारी फैल चुकी है जिसे कोरोना कहा जा रहा है। और इससे बचने के लिए आप अपने घरों के अंदर रहें, सुरक्षित रहें। किसान भाई, शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक, गन्ने की फसल के अंदर टिलरिंग और ब्यात को हम किस तरीके से बढ़ा सकते हैं। किसान भाई, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आप अपने गन्ने की फसल के अंदर जितनी ज़्यादा निराई गुड़ाई करेंगे, खेत के अंदर घास को नहीं उगने देंगे, खरपतवारों को नहीं उगने, उगने देंगे, और जितनी ज़्यादा आप अपने खेत के अंदर खुरपे से, कस्सी की सहायता से, फावड़े की सहायता से या फिर कल्टीवेटर से जितनी ज़्यादा जुताई आप करेंगे, जितना ज़्यादा फोकापन, जितना ज़्यादा गन्ने का जो खेत है वह फोका रहेगा, उसकी मिट्टी जो है भुरभुरी रहेगी, उतनी ज़्यादा टिलरिंग हमारे गन्ने की फसल के अंदर किसान भाई निकल करके चलती है। कोशिश करें अपने गन्ने की फसल के अंदर आप खरपतवार ना उगने दें और अपने खेत को कम से कम दो से लेकर तीन बार आपको कल्टीवेटर से जुताई भी करवानी चाहिए और फावड़े या कस्सी की सहायता से भी एक से दो खुदाई आपको करनी चाहिए। यदि आप इतने कार्य करते हैं और जो उर्वरक मैं आपको बता रहा हूँ ये उर्वरक आप डालते हैं तो किसान भाइयों, आपके गन्ने की फसल के अंदर टिलरिंग और ब्यांत बहुत ही अच्छी तरीके से निकल करके चलेगा। इसके अंदर आपको कौन-कौन से उर्वरक किस समय पर डालने हैं, कितनी मात्रा में डालने हैं, सिंचाई से पहले डालने हैं, बाद में डालने हैं, इसके बारे में आपको जानकारी दे रहा हूं। तो किसान भाइयों, जब भी आपको ये उर्वरक डालने हैं, आप सिंचाई करने से पहले इन उर्वरकों को डालें और उसके बाद अपने खेत की आपको सिंचाई करनी है। इसके अंदर आपको किन किन उर्वरकों को कितनी कितनी मात्रा लेनी है वो मैं आपको बता रहा हूँ। किसान भाई, सबसे पहले आपको लगभग 35 किलोग्राम यूरिया की आवश्यकता पड़ती है। 35 किलोग्राम आपको यूरिया ले लेना है और इसके अंदर किसान भाइयों आपको Sagarika की मात्रा लेनी होगी। Sagarika की मात्रा किसान भाइयों आप लगभग 8 से लेकर 10 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको लेनी है। यदि आप Sagarika ना लेना चाहें तो आप इसकी जगह पर Biovita भी ले सकते हैं। Biovita की मात्रा भी आपको इतनी ही लेनी है। या फिर कुछ किसान भाई धनजाइम गोल्ड के लिए कहते हैं, आप उसकी मात्रा भी इतनी ही लेंगे। या फिर कोई और आपके यहाँ पर अच्छा यदि एक Sagarika और Biovita की तरह कोई अच्छा ग्रोथ प्रमोटर तो आप उसकी मात्रा उस भी इतनी मात्रा में ले सकते हैं। इसके साथ साथ किसान भाइयों आपको लगभग तीन से लेकर चार किलोग्राम Sulphur की मात्रा लेनी होगी और Sulphur किसान भाइयों आपको पाउडर फॉर्म में लेनी है। और इन तीनों को किसान भाइयों आपको आपस में अच्छे से मिक्स करके अपने पौधे की जड़ों के पास में इसे किसान भाइयों डाल देना है। यदि अभी तक आपने कोई भी कीटनाशक का उपयोग गन्ने की फसल के अंदर नहीं किया है तो इस समय पर आप रिजेंट का उपयोग कर सकते हैं और रिजेंट की मात्रा आठ से लेकर दस किलोग्राम जो हमारा दानेदार रूप में आता है उसे आप ले सकते हैं और इन चारों को आपस में अच्छे से मिक्स करके गन्ने की फसल में जड़ों के पास में आपको दे देना है। और किसान भाई उसके बाद आपको अपने गन्ने की खेत की सिंचाई कर देनी है। इतना यदि आप करते हैं तो आपके गन्ने की फसल के अंदर काफ़ी अच्छी टिलरिंग किसान भाइयों निकल करके मिलेगी। इसके साथ साथ किसान भाइयों सिंचाई करने के बाद आपको अपने खेत के अंदर एक बार कल्टीवेटर की सहायता से जुताई करवा देनी है और उसके बाद एक कस्सी की सहायता या से या फिर फावड़े की सहायता से आपको अपने खेत की खुदाई भी करनी है। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके गन्ने की फसल के अंदर बहुत ही अच्छी तरीके से किसान भाइयों टिलरिंग होकर के चलेगी और आप बहुत अच्छा बेनिफिट अपने गन्ने की फसल से निकाल पाएंगे। उम्मीद है मैं आपको एक सही और अच्छी जानकारी दे पाया हूं। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान।